दोस्तों स्वागत है आपका WTF यानि की वो वीकली टेक फोकस के पहले एपिसोड में जहांपे मैं लेके आए हूँ आपके लिए सारी WTF ख़बरे इस टेक दुनिया से हर रोज टेक न्यूज बना बना के वही रेगुलर रिपीटेड लीक्स, व्यूवर्स, दे दे के ओवाइल फोन्स के बारे में लाइफ काफी बोरी होई थी, न्यूज भी बोरिंग ही आ रही थी लेकिन अब लेके आए हैं आपके लिए मसालेदार ख़बरें हर हफते हर साट टेकलोजी की दुनिया से इसी WTF में बहुत ज्यादा मजा आने वाला है, अगर आपने भी तेक लाइक और शेर नहीं किया है, तो कर डाल ये चैनल को सब्सक्राइब करते हुए, और हम बढ़ते आगे देखते हैं क्या है इस हफते की WTF खबरें, नमश्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं टेकनिकल घुरुजी, चलिए शुरू करते हैं, ओपो के साथ बहुत बढ़ी ट्रेजडी हो गई, यार देको ओपो ने लाँज किया था अपना रेनुएट और रेनुएट प्रो, अब फोन में तो खेर क्या ही दम था, शायद ये बात गूगल को भी बहुत ज्यादा बुरी लग गई, क्योंकि लाँज इवेंट के बीच में ही, लाइब स्ट्रीम चलते हैं, शायद हिस्ट्री में पहली मार ऐसा हुआ है, कि किसी ब्रैंड का चैनल ही उड़ गया, इतना लाइब कराब हो गया, इतना लाइब कराब हो गया है बट स्टेल चलो अभी चैनल वापिस आ गया है, थोड़ी ओपो को राहत मिलना ज़रूरी था, क्योंकि फोन्स तो पता ने अब क्या ही बिकेंगे, कम से कम चलो चैनल तो वापिस आ गया और अब भी केल है केले, रोज लगावे मेले ओपो ने कुछ ऐसा फेस किया है, बहुत फ़नी था, क्या आपने देखा पैसे लाइब, नीचे कमेंट करते में ज़रूर बताना अगला WTF हो गया है, Redmi के मार्केटिंग के जनरल मैनेजर, मिस्टर सुमित सोनल के साथ में और उन्होंने एक लाउंच इवेंट के बीचों बीच तारीफ कर दी, मतला हम नाम ले लिया, Redmi के जगे है, Realme का इंट्रड्यूसिंग आवर फोर्थ वर्जिन इन दी, Realme, Realme, Realme मतला ब्राइट्स कितना ज्यादा अबसेस्ट है अपने कॉंपिटिशन से, कि लाइव इवेंट के तौरा जबान भिसल गई और रीटेक तो होता नहीं है, तो वहाँ पे मूँ से निकला सीधा Realme है, यह बहुत बड़ा डिजास्टर हो गया है, I don't know कितना ज्यादा अभी जो है, वो प्रोमोशन मिलने वाला है सुमिध भाई को क्योंकि इसके बाद तो कुछ और ही मिलना बनता है, बट यहाँ पे, in fact, माधव शेट जो है, Realme अलो उनने मज़े ले लिए और उनने लिखा कि भाई, लोग तो प्यार करते ही हैं, ब्रांड्स जो हैं, वो भी Realme से बहुत प्यार करते हैं कि जाने अंजाने में, चाहते ना चाहते हुए Realme का नाम ले ही लेते हैं, बहुत मज़ा आ गया भाई, पता नी, पिछले शाम को क्या हुआ होगा सुमिध भ और Apple App Store से, जोर का जटका हाई, जोरों से लगा, यार ये बहुत बड़ी सदमे वाली ख़बर निकल के आई है, जहां पर पेरेंट्स का कहना है, कि जब से बीजिए माय आया है, उनके घर में विटामिन M की कमी हो गई है, चीटिंग, चीटिंग, चीटिंग करता है तो, मतल जलने का मौका मिलना चाहिए, गवर्वर्वर्मेंट इसके पर डिसकस कर रहे थी, और लगता है कि इंडियन गवर्वर्मेंट ने कडा कदम उठा लिया है, और BGM को हटा दिया है, इससे पहले PUBG को हटाया था, BGM को हटाया है, सब तरफ सनाटा चुपी चाही है, समझ नहीं अगर आप अपने पेरेंट्स को समझते हैं कि वह बहुत ही मासूम है, तो ध्यान से देखिए उनके चेहरे को, कहीं वही तो नहीं थे, अपील करने वाले को मेंट से, और अगर आप सोचते हैं कि आपका बच्चा दिन भर कमरें पढ़ाई करता है, ध्यान से देखिए, कही वही तो नहीं है, जो अकाउंट से चीजे इदर से उसर कर रहा है, अमें तुम्हान अच्छा दिलकुल खीक नहीं लग रहा है, देखते हैं क्या फूचरों का बिजय माई का, हाट गोल्स जोनों विद आल दे प्लेयर्स जिनों ने बहुत पैसे लगाई थे उस गेम के अं अच्छा बात है, तो गूगल खुसा है हमारे फोन्स में, गूगल खुसा है हमारे दमाख में और अभी गूगल घुस गया है हमारे इंडिया की पतली-बतली गलियों में जहां पे लेकर आगया है स्ट्रीट व्यू इंडिया के 10 शेहरों से, लिस्ट में है डेली, पेड़ लाख किलोमीटर्स की सडकों को डिजिटाइज कर दिया है, स्ट्रीट वू के फॉर्म में आप देख सकते हैं अपने घर को, आगे पीछे दाएं बाएं उपर नीचे से, कुछ लोग तो अपने घर के अलावा अपने पोडोस के घर को भी जूम करकर चेक कर रहे है कुछ लोग अपने पुराने घरों पे पहुच रहे हैं, कुछ लोग अपनी गुलफ्रेंड से घर बाहर निकाल के बैठे, कामरा तयार कि असका निकल के पिंगी हाय बोली कि तरपी एससी है ना लेकिन पिंकी नहीं बोल सकती है क्योंकि यह रिकॉर्डड है मेरे बाई और गूगल ने खुद नहीं किया गूगल ने रिकॉर्ड करवाया है जेनिस इंटरनाशनल और टेक महिंद्रा की मदद से गूगल का कहना है कि साल के इंट तक हिंडूस्तान के पचास अलग अलग शहर जो होंगे सीधा गूगल स्ट्रीट व्यू पर तयार दिखने को काफी अच्छी बात है यार कि हम बिना कहीं जाए वर्चुल टूरिजम कर सकते हैं गूगल स्ट्रीट व्यू के थूरू अगर आपको घूमने घुमाने का बहुत शॉक है और पैट्रोल तो बहुत महिंगा होई रहा है अटलीस अब आप वर्चुल ट्रैवल कर सकते हैं ग परसात हो रही है एडल ने 48,000 क्रोड रुपे खर्च किया है अभी तक इन स्पेक्ट्रम को खरीदने के लिए वोड़ाफोन एटर ने खर्च किया है करीब 20,000 क्रोड रुपे और ऐसे में जियो से आवाज आती है रुको जरा सबर करो क्योंकि 80,000 क्रोड रुपे अकेले ज ज्यादा आजाएगा वैसे अभी अडानी ने भी एंट्री ले लिए 5G इसी आक्षिंस में अल्दो ये आपको नॉर्मल देखने को नहीं मिलेगा अडानी ने अपने परसनल यूज के लिए 100 क्रोड रुपे खर्च कर दिये 5G स्पेक्टर मों खरीबने के लिए अब बस इंजार इसी बात का है कि इंडिया में एक्जाक्ली 5G हमको कब देखने मिलेगा वैसे खावरे निकल के आती हैं कि साल के एंड तक कहीं न कहीं किसी न किसी कोने में कुछ-कुछ जगहों पे अट-लीस्ट आप अपने फोन से 5G सिंगनल पकड़ पाएंगे अगर अ अब तो आने वाला है 5G हमरे पास बस स्पीड अच्छी मिल जा है तो मसाएगा तक को टेकलोजी की दुनिया में लडाईयां चलती रहती हैं ब्राइंट से एक दूसरे का शिकार करते रहते लेकिन अभी ऐसा हुआ है कि शिकारी खुद यहां शिकार हो गया मोटरोला की सोशल मीडिया टीप ने पता नहीं क्या सोचके पता नहीं क्या खापी के ट्वीट कर दिया था नथिंग को लेकिन जब से नथिंग आया है ना मार्केट में खलबली मच गई है हरकम मच गया है अब सभी ब्राइंड सोच रहे हैं अरे यार अब एक और कॉम्पेटिशन आगे है मोटरोला ने सोचा भी या चलो कुछ मजा लिया जाए लेकिन मजा खुदी का हो गया क्योंकि काल्पी ने उसका रिप्लाय करते में लिखा कि भाई देको 90 साल पुराना ब्राइंड दुन क्या हुआ एड़ एंड मोटरोला की सोच मेडिया टीम ने ट्वीट को रिबूब किया अपनी मुस्कुराहत के साथ में चुपचा पतली कली कुशिश की बट इंटरनेट है सब ने देख लिया और मजाक बन गया मोटरोला का वैसे आपको क्या लगता है या कि क्या ब्राइ दोस्तों यही कुछ ते इस हफते के सारे अपडेट्स इसी ब्राइंड न्यू WTF में वैसे आप बताओ कि आपको वीडियो कैसा लगा आपकी तरफ से क्या फीड़ बैक है आपकी तरफ से कुछ और अगर हिडन कहानी है जो आप चाहतें कि हम अगले हफते में इंक्लूट क कुछ झाहते हैं